जैस्मिन भसीन का ये राज सुनते ही रह गए दंग अली गोनी आईए बताते हैं आपको खबर डीटेल में पर उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्ते दोस्तों मैं हुशल का चवान और आप देख रहे हैं मूवी जड़ा दोस्तों मैं आपको ये बता दू कि बिग बॉस सीजन 14 के घर अब आगया है नयाब ट्विस्ट जैसे हम सभी जानते हैं सलमान खान ने हाली में कह दिया था सभी सदस्यों से कि अगले हफते होगा फिनाले और सब 4 सदस्य आगे जाएंगे अब इसी के चलते मैं आपको ये बता दू कि सभी सदस्यों को बिग बॉस द्वारा ये मौका दिया गया है कि रुबीना के पास जो स्टोन है इम्म्यूनिटी स्टोन जो एकता कपूर ने उन्हें सौपा था उस स्टोन के लिए अब सभी लडाई जगडा कर सकते हैं पर शर्त एक ही है कि उनको अपने दिल का जो डाकिस्ट सीक्रिट है जो उन्होंने दर्शकों से या फिर किसी से भी शेर नहीं किया है महज अपने घरवालों से ही शेर किया है उसको अब पूरे नेशन यानि पूरे भारत के सामने उनको बताना पड़ेगा नैशनल टेलिविजन पर तो जैस्मिन भसीन का जो सीक्रिट है वो सुनते ही रह गए है दंग अली गोनी जैस्मिन भसीन सीक्रिट बताने से पहले ही रोते हुए नजर आई और अली गोनी से उन्होंने बातचीत की और वो कहती है अली से कि I hope कि तुम जैसे मुझसे अब प्यार करते हो वैसे ही प्यार करोगे मेरा ये डाकिस्ट सीक्रिट जानते ही दोस्तों तो डाकिस सीक्रिट ये है जैस्मिन भसीन का कि वो कहती है कि अंदर जाने के बाद कि मैं बहुत बार रिजेक्ट हो चुकी हूँ मैंने बहुत से और मैं हमेशा रिजेक्ट ही होते आई और इतना रिजेक्शन सेहने के बाद मैंने ये कदम उठाने की सोची और हम हम सभी जानते है कि प्रोमो में जो में चीज होती है वो काटी जाती है क्योंकि हाला कि फिर एपिसोड कॉन देखेगा दोस्तों तो क्या है वो स्टेप जो जास्मिल ने उठाया था वो तो हम सभी को जानना बाकी है पर अगर ऐसी कुछ बात है जिससे अली और उनके